सर राहुल गांधी की जो अभी कांग्रेस की जो यात्रा चल रही है भारत जोड़ो उससे कांग्रेस और राहुल गांधी दोनों को क्या फ़ायदा होगा?
हम्म। <laughs> देखो, आज का टॉपिक ये नहीं है जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि ऐसा कोई भी काम जो देश को जोड़ने का हो, कोई भी व्यक्ति करे, चाहे राहुल गांधी करें, नरेंद्र मोदी जी करें या कोई भी नेता करे, हमें उसका साथ देना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन जहाँ तक आपका मूल सवाल है कि इससे कांग्रेस या राहुल गांधी को क्या फ़ायदा होने वाला है, तो मुझे लगता है कि व्यक्तिगत रूप से राहुल गांधी जी को तो कुछ लाभ होगा, लेकिन कांग्रेस को लाभ होगा कि नहीं होगा ये बता पाना अभी जल्दबाजी होगी, अभी नहीं कहा जा सकता। बाकी जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि कोई भी व्यक्ति अच्छा काम करे, जो जोड़ने की बात करता हो, जो जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग के भेदभाव को मिटाने की बात करता हो, हमें उसका साथ देना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। और मैंने तो बहुत बार कहा है, मैं पर्सनली व्यक्तिगत रूप से राहुल गांधी जी से मिला था 2010 में, मैंने तब भी कहा था और मैं बार बार कहता हूँ, हर प्लेटफॉर्म से कहता हूँ कि यदि राहुल गांधी जी राजनीति छोड़ करके सामाजिक काम करें तो वो एक बहुत बढ़िया काम कर सकते हैं। देश को ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत होगी, लेकिन वो सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से नहीं, वो पॉलिटिकल मटेरियल नहीं है। अब यहाँ कांग्रेस से जो साथी बैठे हैं, कई साथी नाराज़ हो जाएँगे, वो कहेंगे सर हमारे नेता को ऐसा कह रहे हैं, लेकिन मैं सच्चाई की बात कर रहा हूँ। मैं सच्चाई बता रहा हूँ कि राहुल गांधी जी जो काम कर रहे हैं, पदयात्रा करने का, लोगों से मिलने का, समाज के लिए काम करने का, ये काम परफेक्ट है उनके लिए और वो इस काम में परफेक्ट है, उन्हें यही काम करना चाहिए। उन्हें कांग्रेस की बागडोर किसी और को दे देनी चाहिए, जैसा कि उन्होंने तय भी किया है कि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं रहेंगे। बट क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं रहने के बाद वो डे टू डे एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे या कांग्रेस का चेहरा नहीं बनेंगे, उस पर मुझे अभी संशय है, अभी मैं नहीं कह सकता। व्यक्तिगत रूप से राहुल गांधी जी की इमेज बिल्ड हुई है, इमेज को फ़ायदा हुआ है और आगे भी होगा अगर वो ऐसा ही काम करते रहेंगे। और किसी भी नेता का, किसी भी व्यक्ति का, हम सब लोग राजनीति के लोग हैं, हम जानते हैं कि 50-100 किलोमीटर भी पैदल चलना मुश्किल होता है। एक व्यक्ति 150 दिन लगा करके लगभग साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा की यात्रा करने जा रहा है, तो यकीनन ये अचीवमेंट है, बड़ी बात है। फिजिकली फिट होना उतना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम 10, 20, 30 किलोमीटर भी चलते हैं तो हमें थकान महसूस होने लगती है। तो लगातार 150 दिन तक घर से दूर रहना, सड़कों पर रहना, लोगों से मिलना, संवाद करना, ये एक बहुत बढ़िया माइलेज उनको देगा व्यक्तिगत रूप से। पर कांग्रेस को लाभ हो पाएगा, कांग्रेस कहाँ आगे बढ़ पाएगी, कितना बेनिफिट होगा, वो अभी कहना जल्दबाजी है और अभी समय भी नहीं है। अभी तो यात्रा शुरू हुई है, एक हफ़्ता हुआ है, अभी आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा सिचुएशन कैसी बनती है और उससे कितना लाभ हो पाता है उनको। और जो लोग विरोध कर रहे हैं, भाजपा के लोग भी विरोध कर रहे हैं, कई और पार्टी के लोग भी सवाल कर रहे हैं, मैं कहता हूँ कि ऐसा कोई भी व्यक्ति काम करे उसका हम सबको समर्थन करना चाहिए, चाहे कोई भी हो। और अगर नरेंद्र मोदी जी या अमित शाह जी भी चाहते हैं देश में एकता रहे, अखंडता रहे, वो भी एक भारत एकता यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा पर निकल जाए, क्या दिक्कत है? कांग्रेस के लोग कर रहे हैं, बीजेपी के लोग कर रहे हैं, समाजवादी के लोग कर रहे हैं, आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल भी निकले। और अभी सुनने में आ रहा है मनीष सिसोदिया जी गुजरात में एकता यात्रा जोड़ने की यात्रा पर निकलेंगे, गुजरात जोड़ो यात्रा पर निकलेंगे। अभी सुनने में आया प्रशांत किशोर बिहार में यात्रा पर निकल रहे हैं। तो बहुत सारे लोग इस तरह का काम कर रहे हैं, करना चाहिए, कोई बुराई नहीं है।
किसी एक नेता की ज़िम्मेदारी क्यों और किसी एक नेता को क्यों ब्लेम करना कि वो नेता सही काम कर रहा है, गलत काम कर रहा है? अगर कोई जोड़ने की बात करे, हम सबको उसका साथ देना चाहिए। और जो भाजपा के साथी अभी क्लास में बैठे हैं, उन्हें भी लगेगा, जो सुन रहे हैं, उन्हें भी लगेगा कि आ, सर भाजपा के लिए ऐसा बोल रहे हैं। तो भाजपा के लिए अगर भाजपा को काट करनी है इसकी तो उन्हें ये साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर की यात्रा कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी पाँच हज़ार किलोमीटर की यात्रा डिक्लेयर करें कि हम लोग भारत जोड़ो यात्रा करेंगे, या ये कन्याकुमारी से कश्मीर जा रहे हैं, वो कश्मीर से कन्याकुमारी शुरू कर दें, मिल जाए आपस में। सभी पार्टियों को इस मुद्दे पर एक साथ आना चाहिए कि देश को तोड़ने वाली ताकतों के खिलाफ हमें लड़ना होगा। जो भी व्यक्ति, जो भी संगठन, जो भी पार्टी जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग के आधार पर भेदभाव करे, उसका हमें विरोध करना चाहिए। और जो नेता जोड़ने की बात करता मिले, चाहे वो कोई भी हो, देश सबसे पहले ना, पहले भी मैं आपको बताया गया था और मैं भी मानता हूँ और आप सब भी मानते ही है ना, विचारधारा, हमारी पार्टी, हमारा संगठन, हमारा व्यक्तिगत हित, ये सब देश के आगे कुछ भी नहीं है। देश सबसे पहले है। और अगर कोई देश को जोड़ने की बात करता हो, देश को इकट्ठा करने की बात करता हो, भेदभाव को मिटाने की बात करता हो, उससे फ़ायदा उसे होगा ही। क्योंकि भारत का जो फैब्रिक है, भारत का जो डीएनए है, वो बाय डिफ़ॉल्ट सेकुलर है। बाय डिफ़ॉल्ट वो एकता की बात करता है, अखंडता की बात करता है, वो तोड़ने वालों को पसंद नहीं करता। और वो शायद राहुल गांधी ने शुरुआत पहले कर दी है, तो बहुत सारे लोगों को रणनीति नहीं मिल पा रही कि इसका तोड़ कैसे करें, इसका विरोध कैसे करा जाए। और बड़ा मुद्दा है, यकीनन बड़ा मुद्दा है। कोई भी व्यक्ति अगर ऐसा करेगा तो इसके खिलाफ बोल पाना किसी के लिए भी मुश्किल होगा, समर्थन ही करना पड़ेगा, उसमें कमियाँ ढूंढना भी नुकसानदायक है। जितना भी अटैक करा जाएगा उतना नुकसान होगा, जो भी करेगा उसको होगा। तो बेहतर यह होगा कि ऐसी यात्राओं पर निकला जाए और नेता अगर ऐसे काम करने लगेंगे तो यकीनन वो जननायक बन पाएँगे, वो जन समर्थन जुटा पाएँगे और जनता उनके साथ जुड़ेगी। यकीनन राहुल गांधी ने एक अच्छा काम किया है, हमें उसकी अप्रिशिएट करना चाहिए, बट वो राजनीति ना करके यही काम करे, वो इस काम के लिए फिट है। वो सेवा दल, कांग्रेस के सेवा दल को हेड कर जाए, उसको लीड करें और सेवा का काम करें। समाज सेवा करेंगे तो एक अच्छे समाज सेवक बन पाएँगे, समाज के लिए, देश के लिए कुछ कर पाएँगे और शायद फिर कांग्रेस के लिए भी कुछ कर पाए। बट अभी कांग्रेस को कितना बेनिफिट मिलेगा ये बता पाना संभव नहीं है और आज वो विषय भी नहीं है, कभी इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। अभी थोड़ा समय निकल जाए, महीना डेढ़ महीना हो जाए, फिर देखेंगे इस यात्रा का एक्चुअल क्या बेनिफिट।